Welcome back guys, तो इस यूडियो में हम देखने वाले है logistic regression के model का model creation, तो मैं यहां लिखता हूँ model creation, तो उसके लिए model creation के लिए हम क्या करते हैं, हम एक variable में लिखते थे हैं, तो मैं लिखूँँगा log model is equal to logistic regression for bracket, मतलब logistic regression का जो भी model है, उस यह log model के variable में fit कर दो, तो यह होने के बाद, इसके बाद हम करेंगे training, तो यहां पर लिखता हूँ train the model, तो मैं train कैसे करेंगे हम, हम train करेंगे train data पर, जो हमने यहां पर x train और y train लिया है, इस पर हम train करेंगे, तो मैं यहां पर लिखूँँगा log model.fit, मतलब इस model को fit करो, कहां पर fit करो, x train और y train, okay, so run, तो उसने model बना दिया है, यहां पर, देखो, उसने logistic regression आया, मतलब उसने model बना के ready किया है, मतलब इस पर model, यह logistic regression का model fit किया है, okay, अब उस fit को क्या करना है, इस fit किये हुए या इस train model को हमें use करना है, तो using model, so model यूज करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम क्या find out करते है, prediction, तो महीं आपे लेकूंगा, तो ypred is equal to log model, मतलब जो मेरा train हुआ हुआ, जो model है, उस logmodel dot predict, तो log model use करके predict करो, किस के साथ predict करो, xtest के साथ predict करो, okay, xtest की use करके predict करो, तो में आपे फिरोंगा run, अब ये तो run हो गया, मतलब उसने y prediction बना के तयार किया है, अब हमें अदक हमने model create किया, उस model को train किया, और उस model का train किया था model, उसका इस्तिमल करके हमने prediction किया है, और इसके बाद हमें करना है उसका accuracy checking, कि हमने हमारे model में कितने percent accurate result दिया है, तो ये तो है logistic regression, linear regression का accuracy testing के लिए अलग method है, या अलग coefficient होता है, यहां पे logistic regression के लिए हम use करते हैं, एक तो accuracy score और दुसरा confusion matrix, okay, तो सबसे पहले हम use करेंगे accuracy score, इसके लिए हम उससे पहले import करेंग, तो मैं यहां पहले हमकता हूँ, accuracy score, तो उसको input करेंगे, from scalar.matrix import accuracy score, accuracy score को input करो, तो हमने यहां पे accuracy score को input किया, उसके बाद हम यह use करेंगे y prediction, लेकिन y prediction हमें कहां पे compare करना है, y test के, y test पे, so हम y test और y prediction के बीच में compare करेंगे कि क्या हुआ है, तो मैं यहां के लिकूँगा accuracy score, accuracy underscore score, और यह मुझे apply करना है y test पर, जो मेरा original है, और वो के साथ हम compare करेंगे y prediction, जो हमने logistic regression model का use करके predict किया है, okay, तो मैं यह करूँगा run, तो मुझे आया है 0.62, मतलब हमारा जो model है, वो 0.62, मतलब 62% accurate है, हमारा model के accuracy है 62%, okay, तो हो गया यह एक method, दूसरा method है confusion matrix, okay, तो हम वो भी यहां पी इस्तमाल करेंगे, तो हम यहां पे लिखता हूँ मैं confusion matrix, okay, तो उस्तमाल करेंगे, so from, sklearn.matrix, sklearn.matrix, import करो, confusion, c-y-n-f-e-s-r, confusion matrix, okay, तो इस्तमाल करो, यहां पे इंपोट किया, हम डिखन करेंगे, एक c-max, well available में हम define करेंगे, confusion को, confusion matrix, और वो भी हमें लगाना है, हमें compare करना है, y-test, जो है हमारा original, और y-print, जो है हमारा prediction, तो हमने यह कर दिया, और उसके बाद में करोंगा, print, c-max, c-max को print करेंगे, तो यह थो अधा हमारा, confusion matrix, हमने print करवा दिया, जो actual और predicted, मतलब यह है हमारा actual one, और predicted one की, one था और one ही प्रेडिक्ट किया, इतने बार ऐसा हुआ है, यह है actual और predicted zero, मतलब zero था और zero ही प्रेडिक्ट हुआ है, 39 times क्या हुआ है, 39 times था zero original, मतलब y-test में था zero, लेकर हमने प्रेडिक्ट किया one, और 262 times हमें क्या मिला है one, मतलब था one और हमें मिला zero, तो यह इस तरह से हम इसे read करते है, confusion matrix को, और उसी के साथ साथ एक और method हम यहां पे देखेंगे, कि हमारे model का accuracy, या बाकी के सारे चीज़े चेक करने के लिए, और उसे कहते है, classification report, तो हम यहां पे, मैं यहां पे लिखता हूँ, तो classification report के लिए, हम यह उसे पहले import, from, sqlearn.matrix, वही से हमें करना है, import, क्या import करना है हमें, हमें import करना है, classification, report, classification report, तो हम करेंगे import, आप दो import हो गया है, तो हम यहां पे से, मैं यहां पे लिखूँँगा, report is equal to, classification report, किसका report चाहिए, y test, or y print, इनका मुझे report चाहिए, और मैं यहां पे करूँगा, print करूँगा, उस report को, तो जैसे मैं print करूँगा, यह देखो, यह पुरा आपका detail में, पुरा input करके देगा, कि आपका जो precision है, कि 0 का कितने percent precision है, 1 को कितने percent किया है, उसका recall कितना कितना था, उसके बाद यह one score भी दिया है उसने, और यह वाला support यह अलग-अलग है, जो नॉर्मली आपका, जब module balance होता है, तब आपको यह value near about चाहिए, और उसी तरह से उसने दिया है, कि accuracy आपके model की है, इतनी है, 0.62, जो कि हमने यहां पर देखा था, 0.62 हमरे accuracy है, तो इस तरह से हमने यहां इस वीडियो में देखा है, कि model build का इससे करना है, और उस model की accuracy किस तरह से calculate करनी है, या फिर model evaluation किस तरह से करना है, तो थैंक्यू फॉर वाचिंग दू वीडियो गाईस, करना है, करना है, करना है,